नमस्कार, इस चैनल में आप सभी व्यूअर्स को बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में रीज़निंग के नंबर एंड Alphabet Series के ऊपर कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि इसी टाइप को क्वेश्चंस को समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर लास्ट में क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर जो नंबर्स है इन नंबर्स के अंदर रिलेशन को देखना है। सबसे पहले देखिए वन है, तो यहाँ पर वन के साथ मल्टीप्लाइड बाई अगर फाइव करेंगे तो फाइव हो जाएगा। उसके साथ अगर प्लस टू ऐड करेंगे तो सेवन हो जाएगा नेक्स्ट नंबर। उसके बाद देखिए seven multiplied by five is equal to thirty five होता है, उसके साथ प्लस टू करना है तो थर्टी सेवन हो जाएगा next number. Then thirty seven multiplied by five is equal to one eighty five होता है, उसके साथ अगर प्लस टू करेंगे तो वन एटी सेवन आ जाएगा नेक्स्ट नंबर। ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद one eighty seven multiplied by five करना है तो यहाँ पर नाइन थर्टी फाइव हो जाएगा, उसके साथ प्लस टू करना है तो नाइन थर्टी सेवन हो जाएगा नेक्स्ट नंबर। तो अभी क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा, nine hundred thirty seven multiplied by five करना है तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव, उसके आगे एट, उसके आगे फोर सिक्स, उसके साथ प्लस टू करना है तो यहाँ पर फोर सिक्स एट सेवन हो जाएगा क्वेश्चन मार्क की जगह करेक्ट आंसर। ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर भी एक number series है, लास्ट में क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर जो नंबर्स है इन नंबर्स के अंदर रिलेशन को देखना है। सबसे पहले देखिए वन है, उसके बाद फाइव है, तो यहाँ पर क्या करना है, वन के साथ हम मल्टीप्लाइड बाई टू करेंगे तो यहाँ पर टू हो जाएगा, उसके साथ अगर प्लस थ्री ऐड करेंगे तो यहाँ पर देखिए फाइव हो जाएगा next number. Then five multiplied by अभी थ्री करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन के साथ अभी प्लस फोर ऐड करेंगे तो यहाँ पर नाइनटीन हो जाएगा next number. Then nineteen multiplied by अभी फोर करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स के साथ अगर प्लस फाइव करेंगे तो यहाँ पर देखिए एट्टी वन आ जाएगा next number. Then eighty one multiplied by five करना है तो eighty one multiplied by five is equal to क्या होगा, फाइव एंड यहाँ पर फोर जीरो। ठीक है, फोर हंड्रेड एंड फाइव हो जाएगा, उसके साथ अगर प्लस सिक्स कर देंगे तो यहाँ पर फोर हंड्रेड एंड इलेवन आ जाएगा। तो मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह फोर हंड्रेड इलेवन हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो मतलब पहले फर्स्ट नंबर के साथ multiplied by two plus three, then second number के साथ multiplied by three plus four, third number के साथ multiplied by four plus five and fourth number के साथ मल्टीप्लाइड बाई फाइव प्लस सिक्स। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा फोर हंड्रेड एंड इलेवन। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर भी एक number series है, लास्ट में क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर जो नंबर्स है इन नंबर्स के अंदर रिलेशन को देखना है। सबसे पहले देखिए माइनस टेन, उसके बाद माइनस एट। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को हम डिफरेंस से सॉल्व नहीं करेंगे। यहाँ पर देखिए पहले माइनस टेन है, उसके साथ प्लस हम क्या करेंगे, टू स्क्वायर करेंगे एंड माइनस टू कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए माइनस टेन प्लस यहाँ पर two square is equal to four minus two is equal to यहाँ पर हो जाएगा टू। ठीक है, minus ten plus two is equal to minus eight आ जाएगा next number. Then minus eight plus यहाँ पर देखिए अभी फोर स्क्वायर करेंगे माइनस टू करेंगे तो मतलब माइनस एट प्लस यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर four square is equal to sixteen minus two is equal to minus eight plus fourteen हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सिक्स हो जाएगा, मतलब प्लस सिक्स हो जाएगा next number. Then plus six और सिक्स प्लस अभी सिक्स स्क्वायर करेंगे माइनस टू करेंगे, तो यहाँ पर देखिए six plus thirty six minus two मतलब थर्टी फोर हो जाएगा, तो फोर्टी हो जाएगा नेक्स्ट नंबर, ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद देखिए फोर्टी प्लस अभी एट स्क्वायर करेंगे माइनस टू कर देंगे तो फोर्टी प्लस यहाँ पर देखिए sixty four minus two is equal to sixty two हो जाएगा, तो मतलब वन हंड्रेड एंड टू हो जाएगा next number. Then question mark की जगह क्या होगा, देखिए वन हंड्रेड एंड टू प्लस अभी टेन स्क्वायर माइनस टू हो जाएगा, तो मतलब वन हंड्रेड एंड टू प्लस यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर वन हंड्रेड माइनस टू मतलब one hundred and two plus ninety eight is equal to two hundred हो जाएगा, तो मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह टू हंड्रेड हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर एक Alphabet Series है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले काउंट करना पड़ेगा यहाँ पर कितना नंबर ऑफ अल्फाबेट्स और लेटर्स होगा। देखिए यहाँ पर काउंट करेंगे तो टोटल 18 नंबर ऑफ अल्फाबेट्स होगा, तो यहाँ पर 18 को हम ऐसे ब्रेक करेंगे सिक्स मल्टीप्लाइड बाई थ्री, उसके बाद नाइन मल्टीप्लाइड बाई टू। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, नाइन एंड टू का ग्रुप नहीं बनाएंगे, तो पहले सिक्स का ग्रुप बनाएंगे, मतलब सिक्स लेटर्स लेके एक एक पार्ट को डिवाइड कर लेंगे, one two three four five six यहाँ तक, one two three four five six यहाँ तक, and one two three four five six. उसके बाद देखिए यहाँ पर इस ग्रुप में सी है, यहाँ पर सी है, यहाँ पर कुछ नहीं है, मतलब यहाँ पर अगर सी लिखेंगे तो तीनों ग्रुप में सी हो जाएगा फर्स्ट लेटर। मिडिल ग्रुप में देखिए यहाँ पर ए बी है, सेकेंड एंड थर्ड लेटर, यहाँ पर देखिए ए बी है, तो यहाँ पर अगर ए लिखेंगे तो ए बी हो जाएगा तीनों ग्रुप में। यहाँ पर उसके बाद देखिए बी ए है, यहाँ पर कुछ नहीं है, यहाँ पर अगर बी लिखेंगे तो बी ए हो जाएगा, यहाँ पर अगर बी लिखेंगे तो बी ए हो जाएगा, एंड लास्ट में यहाँ पर देखिए सी है, यहाँ पर सी है, यहाँ पर अगर सी लिखेंगे तो ग्रुप बन जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ग्रुप बन गया C A double B A C, C A double B A C, C A double B A C. तो आंसर क्या होगा, ए सी उसके बाद B C B, A C B C B हो जाएगा करेक्ट आंसर, मतलब ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर एक number series है, तो इनमें से कौन सा नंबर ऑड है वही पूछा गया है क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है, देखिए सबसे पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर जो नंबर्स है इन नंबर्स के अंदर रिलेशन को देखना है। सबसे पहले देखिए थ्री है, उसके बाद फाइव है, तो यहाँ पर देखिए थ्री के साथ मल्टीप्लाइड बाई वन करेंगे पहले तो थ्री हो जाएगा, उसके साथ प्लस टू कर देंगे तो फाइव हो जाएगा next number. Then five multiplied by अभी टू करेंगे तो टेन हो जाएगा, उसके साथ प्लस थ्री करेंगे तो थर्टीन हो जाएगा नेक्स्ट नंबर। उसके बाद देखिए थर्टीन मल्टीप्लाइड बाई अभी थ्री करना है तो थर्टी नाइन हो जाएगा, प्लस अभी फोर करेंगे तो यहाँ पर फोर्टी थ्री हो जाएगा नेक्स्ट नंबर, ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद फोर्टी थ्री मल्टीप्लाइड बाई फोर करना है तो यहाँ पर हो जाएगा वन सेवेंटी टू, ठीक है, उसके साथ अभी प्लस फाइव करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा वन सेवेंटी सेवन हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर वन सेवेंटी सिक्स है तो मतलब यहाँ पर वन सेवेंटी सिक्स यहाँ पर ऑड हो जाएगा। उसके बाद देखिए one seventy seven multiplied by फोर करना है, तो सॉरी फाइव करना है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा फाइव, उसके बाद एट एंड उसके बाद एट, ठीक है। तो एट एट्टी फाइव होगा, उसके साथ प्लस सिक्स करेंगे तो एट हंड्रेड एंड नाइन्टी वन आ जाएगा नेक्स्ट नंबर। Then five three five three कैसे आएगा, देन यहाँ पर देखिए eight ninety one multiply by six करना है, तो यहाँ पर हो जाएगा सिक्स, उसके बाद फोर, उसके बाद फाइव थ्री, ठीक है। फाइव थ्री फोर सिक्स होगा, प्लस सेवन करना है तो यहाँ पर फाइव थ्री फाइव थ्री हो जाएगा नेक्स्ट नंबर, ठीक है। समझ में आ रहा है? मतलब यहाँ पर वन सेवेंटी सिक्स का जाएगा, अगर वन सेवेंटी सेवन होता तो ये सीरीज करेक्ट होता, तो वन सेवेंटी सिक्स हो जाएगा ऑड नंबर, ठीक है। समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर एक number series है, लास्ट में क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है। देखिए सबसे पहले ट्वेल्व है, उसके बाद एटीन है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ट्वेल्व के साथ मल्टीप्लाइड बाई फोर करेंगे तो यहाँ पर फोर्टी एट होगा। फोर्टी एट से अगर माइनस थर्टी करेंगे तो यहाँ पर देखिए एटीन आ जाएगा सेकंड नंबर। उसके बाद देखिए एटीन मल्टीप्लाइड बाई फोर करना है तो यहाँ पर सेवेंटी टू हो जाएगा। सेवेंटी टू से अभी अगर माइनस थर्टी सिक्स माइनस करेंगे तो यहाँ पर थर्टी सिक्स हो जाएगा नेक्स्ट नंबर, ठीक है। उसके बाद देखिए थर्टी सिक्स मल्टीप्लाइड बाई फोर करना है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा वन फोर्टी फोर। वन फोर्टी फोर से अगर फोर्टी टू माइनस करेंगे तो इसका मतलब यहाँ पर हो जाएगा वन हंड्रेड एंड टू, ठीक है। नेक्स्ट नंबर मिल गया। उसके बाद one hundred and two multiplied by four is equal to four hundred and eight हो जाएगा। फोर हंड्रेड एट से यहाँ पर माइनस फोर्टी एट माइनस करना है तो four hundred eight minus forty eight is equal to three sixty हो जाएगा नेक्स्ट नंबर। तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा, देखिए three sixty multiplied by four is equal to यहाँ पर हो जाएगा जीरो, यहाँ पर फोर, यहाँ पर one four, one double four zero आ जाएगा। उससे माइनस क्या होगा, देखिए फोर्टी एट प्लस सिक्स मतलब फिफ्टी फोर हो जाएगा माइनस यहाँ पर, तो यहाँ पर हो जाएगा वन थ्री एट सिक्स। तो क्वेश्चन मार्क की जगह वन थ्री एट सिक्स हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर भी एक number series है, लास्ट में क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर जो नंबर्स है इन नंबर्स के अंदर डिफरेंस को देखना है। सबसे पहले ट्वेंटी सेवन, उसके बाद देखिए थर्टी एट, मतलब यहाँ पर देखिए प्लस इलेवन इंक्रीज हुआ है। उसके बाद थर्टी एट से सेवेंटी वन मतलब प्लस थर्टी थ्री इंक्रीज हुआ है। देन सेवेंटी वन से वन ट्वेंटी सिक्स मतलब प्लस फिफ्टी फाइव इंक्रीज हुआ है, ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद वन ट्वेंटी सिक्स से टू हंड्रेड एंड थ्री मतलब यहाँ पर प्लस सेवेंटी सेवन इंक्रीज हुआ है। तो अभी यहाँ पर कितना इंक्रीज होगा, देखिए ये जो नंबर इंक्रीज हो रहा है इसके अंदर भी एक रिलेशन है। देखिए eleven multiplied by one is equal to eleven होता है, उसके बाद eleven multiplied by three is equal to thirty three, उसके बाद eleven multiplied by five is equal to fifty five, then eleven multiplied by seven is equal to seventy seven. तो अभी नेक्स्ट क्या होगा, इलेवन मल्टीप्लाइड बाई नाइन हो जाएगा, मतलब प्लस नाइन्टी नाइन इंक्रीज होगा। तो क्वेश्चन मार्क की जगह two hundred and three plus ninety nine is equal to three hundred and टू हो जाएगा, सॉरी यहाँ पर थ्री हंड्रेड एंड टू हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर एक Alphabet Series है, इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए थोड़ा सा अलग तरीके से इसको सॉल्व करना होगा। देखिए यहाँ पर अगर लेटर्स काउंट करके उसके बाद इक्वली ग्रुप बनाएंगे तो ये सॉल्व नहीं होगा। तो यहाँ पर ये सॉल्व कैसे होगा, देखिए यहाँ पर सबसे पहले तीन लेटर्स का ग्रुप बनाएंगे, मतलब ए बी सी, उसके बाद चार, मतलब देखिए सबसे पहले तीन, उसके बाद चार, उसके बाद पाँच, उसके बाद छः, उसके बाद ऐसे चलते जाएगा। ठीक है, ऐसे ग्रुप बनाएंगे, पहले तीन, उसके बाद one two three four, four letters का ग्रुप बनाएंगे, उसके बाद one two three four five letters का ग्रुप बनाएंगे, then one two three four five six, six letters का ग्रुप बनाएंगे। देखिए इस ग्रुप में ए बी सी है, यहाँ पर ए है। देखिए सभी ग्रुप में पहला लेटर देखिए ए है, ए ए ए ए, ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद सेकंड लेटर यहाँ पर बी है, तो यहाँ पर ए लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए डबल ए हो गया, इस ग्रुप में ए बी सी है, यहाँ पर डबल ए बी सी हो गया, यहाँ पर डबल ए डबल बी हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद यहाँ पर डबल ए डबल बी, अभी क्या होगा, डबल सी हो जाएगा। ठीक है, मतलब यहाँ पर ग्रुप कैसे होगा, ए बी सी पहले है, उसके बाद देखिए डबल ए बी सी, उसके बाद देखिए double A double B C है। ठीक है, समझ में आ रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर double A double B double C हो गया, एंड नेक्स्ट यहाँ पर ए है तो मतलब ऐसे चलती जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ पर देखिए आंसर हो जाएगा ए, उसके बाद बी, उसके बाद ए, उसके बाद सी, तो ए बी ए सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। ठीक है, तो इस वीडियो में किसी भी क्वेश्चन को अगर समझने में कोई दिक्कत हो तो आप जरूर कमेंट बॉक्स से कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूंगा उस क्वेश्चन को आपको फिर से समझने का। वीडियो को अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम इसी टाइप का और भी वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे, बाय।